Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज मैं आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी लेकर आई हूँ। इसका टाइटल है mrs Packletide's tiger. Packletide's tiger. तो ये जो स्टोरी है बहुत ही ह्यूमरस है, हंसी मजाक से भरी है, आपको बहुत इंटरेस्टिंग लगेगी, शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। साथ ही में एडवांस वोकेबलरी भी है, जिनको इंटरेस्ट है अच्छी वोकेबलरी सीखने में उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा ये वीडियो। और साथ ही स्टोरी भी इंजॉय करोगे और एक मैसेज भी है, मॉरल वैल्यू भी है, तो वो भी हम सीखेंगे। आइए शुरू करते हैं। mrs Packletide's tiger, Mrs Packletide का tiger. Mrs Packletide's tiger is an amusing story of a vain lady. तो ये जो कहानी है ये एक बहुत ही दिलचस्प कहानी है एक वेन लेडी की। अब वेन मतलब होता है घमंडी, तो घमंड हो सकता है उनको रुपये पैसे से लेकर या हो सकता है कि अपनी ब्यूटी से लेकर। तो वेन किसको बोलते हैं? या तो सुंदरता से लेकर या अपने पैसों का जिसको घमंड होता है उसको बोलते हैं वेन। तो ये है एक स्टोरी, कहानी एक वेन लेडी की, एक घमंडी औरत की, who wished to shoot a tiger, जो कि एक टाइगर को शूट करना चाहती थी, मारना चाहती थी, only to outshine her rival Loona Bimberton. तो ओनली सिर्फ इस बात के लिए, टू आउटशाइन, आउटशाइन का मतलब होता है कि किसी को हराना, शाइन चमकना, तो आउटशाइन हो गया कि उससे भी ज़्यादा चमकना या उससे भी ज़्यादा फेमस हो जाना। तो सिर्फ इसी एक रीज़न से only to outshine her rival, rival means उसका प्रतिद्वंदी जिसके साथ उसका कंपटीशन है। तो ये हाई सोसाइटी की लेडीज़ हैं जैसे कि मिसेस पैकलटाइड, फिर दूसरा यहाँ पे हो गया सेकंड कैरेक्टर लूना बिम्बर्टन, ये दूसरा पात्र है हमारी कहानी का लूना बिम्बर्टन। तो उसकी जो ये प्रतिद्वंदी थी, उसकी कॉम्पिटिटर थी लूना बिम्बर्टन, इसको आउटशाइन करने के लिए, इससे ज़्यादा फेमस होने के लिए वो क्या करना चाहती थी, एक टाइगर को शूट करना चाहती थी। Who had been carried 11 miles in an aeroplane by an Algerian, Algerian pilot. अब लूना बिम्बर्टन के लिए यूज किया गया है ये हु, जो कि हैड बीन कैरिड, जिसे कि ले जाया गया था। कैरी का पास्ट टेंस हो गया कैरिड, जिसे कि ले जाया गया था 11 माइल्स, 11 मील इन एन एरोप्लेन, एक एरोप्लेन में, बाय एन अल्जीरियन पायलट, एक अल्जीरिया देश है उसके पायलट ने उनको सोलो फ्लाइट में, मतलब अकेले फ्लाइट में 11 मील उनको एरोप्लेन में उड़ाया था। तो ये बहुत बड़ी न्यूज़ बन गई और ये बहुत पुरानी कहानी है जिस टाइम पे शूटिंग भी हुआ करती थी, शूटिंग करते थे लोग वाइल्ड एनिमल्स की, बर्ड्स की, ठीक है। और यहाँ पे पहली बार जब वो 11 मील उड़ान पे जाती है सोलो फ्लाइट में तो एक बहुत बड़ी न्यूज़ बन जाती है लूना बिम्बर्टन जब जाती है। तो इससे चिढ़ जाती है कौन? मिसेस पैकलटाइड। उसको आउटशाइन करने के लिए या उसको हराने के लिए, उससे ज़्यादा प्रसिद्ध होने के लिए वो क्या उपाय करती है कि मुझे भी एक टाइगर को शूट करना चाहिए। तो ये एक स्टोरी का शुरू का हिस्सा है, शुरू इंट्रोडक्शन होती है स्टोरी की इस तरीके से। The time period in which this story is set being carried away in an aeroplane, तो ये जो टाइम पीरियड है, जो समय की बात हो रही है जिसमें कि स्टोरी सेट है, तो बीइंग कैरिड अवे उसमें ले जाना, इन एन एरोप्लेन, एक एरोप्लेन में ले जाना फॉर इलेवन माइल्स, ग्यारह मील के लिए वॉज अ ग्रेट अचीवमेंट। वो एक बहुत बड़ी उपलब्धि होती थी कि किसी ने एरोप्लेन में ग्यारह माइल का सफ़र किया हो और वो भी अकेले। ये बहुत बड़ी उपलब्धि होती थी जिस टाइम पीरियड की बात हो रही है स्टोरी में। If Mrs Packletide could hunt a tiger, तो अगर कुड है तो पॉसिबिलिटी बताई गई है कि अगर मिसेस पैकलटाइड एक टाइगर को मार देती हैं, उसका हंटिंग कर देती हैं, her photographs would appear in the press, तो उनकी फोटोज वुड अपीयर मतलब पब्लिश होंगी, छपेंगी इन द प्रेस, समाचार पत्रों में। Which would pale Loona Bimberton's achievement, जो कि विच वुड, जो कि क्या कर देगा, पेल। पेल का मतलब वैसे होता है कि रंग फीका पड़ना, तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि वो फीका कर देगा लूना बिम्बर्टन की अचीवमेंट, उपलब्धि को। अगर इसकी फोटो, मिसेस पैकलटाइड की फोटो समाचार पत्रों में छप जाएगी तो क्या होगा, लूना बिम्बर्टन की जो प्रसिद्धि है वो थोड़ी फीकी पड़ जाएगी। अब लोग बात करने लग जाएंगे मिसेस पैकलटाइड के बारे में। इनटू इनसिग्निफिकेंस, तो जो उसकी प्रसिद्धि है, उसकी उपलब्धियां हैं, वो क्या हो जाएंगी, निरर्थक। इनसिग्निफिकेंस मतलब निरर्थकता। अब पूरी लाइन का ये मतलब हुआ कि if Mrs Packletide could hunt a tiger, her photographs would appear in the press which would pale Luna's achievement into insignificance. अगर मिसेस पैकलटाइड टाइगर का हंट कर देती हैं, टाइगर का शिकार कर लेती हैं, तो उनकी फोटो जो है वो समाचार पत्रों में छप जाएंगी, जिसकी वजह से जो लूना की उपलब्धियां हैं वो निरर्थक साबित होंगी। She had already decided to give a lunch in honour of Loona Bimberton. She यहाँ प्रोनाउन है जो कि मिसेस पैकलटाइड के लिए यूज किया गया है कि उसने तो हैड ऑलरेडी डिसाइडेड, हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है, पास्ट परफेक्ट की पहचान है ये कि उसने तो पहले से ही फैसला कर लिया था टू गिव अ लंच, एक लंच भोज अरेंज करने के लिए, पार्टी अरेंज करने के लिए, जिसमें कि वो लंच पार्टी देगी in honour of Loona Bimberton, Loona Bimberton के सम्मान के लिए।
ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ऑनर, एच साइलेंट होता है, ऑनर, लूना बिम्बरटन के सम्मान के लिए वो एक लंच पार्टी देंगी, but her actual motive was to display the tiger skin rug at the party. अब देखिए जब वो इतना चिढ़ती है लूना बिम्बरटन से मिसेस पैकलटाइड, तो उसको क्यों वो लंच पार्टी देगी, लेकिन उन्होंने क्या डिसाइड किया हुआ है, क्या है उसका motive, her actual motive. Actual means असल, मोटिव हो गया मकसद, तो उसका असली मकसद क्या था पार्टी देने का, वॉज टू डिस्प्ले, प्रदर्शन करना, द टाइगर स्किन रग, कि जब वो टाइगर को मारेंगी तो टाइगर की स्किन का, उसकी खाल का एक गलीचा बनाएँगी, रग, जिसको कि वो स्प्रेड करेंगी, नीचे बिछाएँगी at the party, and to show Loona Bimberton down, और लूना बिम्बरटन को नीचा दिखाने के लिए कि तब लूना बिम्बरटन भी चिढ़ेगी कि ओ इन्होंने एक टाइगर का शिकार किया है। यहाँ पे ऑथर यही बताना चाहते हैं कि बड़ी सोसाइटी के जो ऊपरी दिखावे होते हैं कि एक दूसरे से बढ़ के रहना है, एक दूसरे से ज़्यादा न्यूज़ में रहना है, सर्कुलेशन में रहना है, जो हाई सोसाइटीज़ के अंदर की रियलिटी है वो बताना चाहते हैं इसमें। Having worked out her strategy, strategy होता है प्लान, योजना, और हैविंग वर्कड आउट मतलब कि वर्कड आउट मीन्स बनाना, तो अपनी प्लान या अपनी स्ट्रैटेजी बनाने के बाद Mrs Packletide announced that she would give a thousand rupees to anyone who would help her in shooting a tiger. तो मिसेस पैकलटाइड ने अपनी योजना जब बनाई उसके बाद उसने घोषित किया या घोषणा करी, अनाउंस्ड दैट कि she would give a thousand rupees, कि वो एक हजार रुपये देंगी टू एनी वन, किसी को भी, हु वुड हेल्प हर, जो उनकी मदद करेगा, इन शूटिंग अ टाइगर, कि टाइगर को शूट करने के लिए, टाइगर का शिकार करने के लिए। सर्कमस्टेंसेस, सर्कमस्टेंसेस प्रूव्ड फेवरेबल। अब जो सर्कमस्टेंसेस मीन्स परिस्थितियाँ थी, उन्हों वो साबित हुई उनके अनुकूल, उनके फेवर में, तो उनके अनुकूल साबित हुई। इट सो हैपेंड, हुआ ये कि that an old tiger used to visit a nearby village in search of prey. Prey means शिकार। ओल्ड टाइगर बूढ़ा टाइगर, यूज्ड टू विजिट आया करता था, नियर बाय विलेज पास ही के गाँव में, इन सर्च ऑफ प्रे मतलब अपने शिकार के लिए पास ही के गाँव में एक बूढ़ा टाइगर आया करता था। हेंस इसलिए the people of the village readily became interested in Mrs Packletide's tempting offer. इसलिए hence the people of the village, गाँव के जो लोग थे, रेडिली जल्दी से, बिकेम इंटरेस्टेड बन गए दिलचस्प, in Mrs Packletide's tempting offer, Mrs Packletide के लालच भरे ऑफर से वो क्या हो गए, जल्दी से उन्होंने दिलचस्पी दिखानी शुरू कर दी जो भी उनकी योजना है उस पर। They made all the necessary arrangements to retain the tiger. They villagers के लिए यूज है कि उन लोगों ने मेड बनाए ऑल द नेसेसरी जो भी ज़रूरत है अरेंजमेंट्स व्यवस्था करने की टू रिटेन द टाइगर उस बूढ़े टाइगर को रोकने के लिए जो भी चीज़ों की आवश्यकता है वो उन्होंने फिर करना शुरू कर दिया। अब बताया गया है कि क्या क्या किया उन्होंने। Children were employed to prevent the tiger from going away. Children बच्चे वर एम्प्लॉयड उनको लगाया गया काम पर टू प्रिवेंट कि वो मदद करेंगे रोकने में द टाइगर उस टाइगर को from going away to some hunting ground कि वो फ्रॉम गोइंग अवे दूर जाने से टू सम हंटिंग ग्राउंड कि किसी और जगह वो शिकार करने ना पहुँच जाए। तो बच्चों को लगाया गया इस काम पर कि वो उस बूढ़े टाइगर को रोकेंगे। Cheaper types of goats were left about. Cheaper means थोड़ी सस्ती, टाइप्स ऑफ गोट्स मीन्स बकरियाँ, वर लेफ्ट अबाउट। इस फ्रेज का मतलब हुआ कि इधर उधर उनको छोड़ दिया, जो थोड़ी सस्ती बकरियाँ थी, जो पैसे खर्च किए होंगे उन्होंने बकरी खरीदने में, वो कैसी थी, थोड़ी सस्ती बकरियाँ थी, तो उनको उन्होंने गाँव वालों ने इधर उधर छोड़ दिया। So left about carelessly to keep the tiger satisfied. तो केयरलेसली मीन्स बिना ज्यादा परवाह किए, to keep the tiger satisfied ताकि वो टाइगर जो है वो संतुष्ट रहे, so that it might not die of starvation. Starvation means भूखमरी, और ताकि वो जो टाइगर है वो भूखा ना मर जाए। तो इसलिए क्या हुआ, कुछ उन्होंने बकरियाँ यहाँ वहाँ जंगल में छोड़ दी। स्टार्वेशन एक तो हो गया भूख के कारण, a natural death before the appointed day of its shooting down by Mrs Packletide. A natural death मतलब भूख से अगर वो टाइगर मर जाएगा, क्योंकि उसको कुछ खाने के लिए नहीं मिलेगा, क्योंकि उसको जंगल में जबरदस्ती रोका गया है, तो नेचुरल डेथ हो जाएगी उसकी, क्योंकि वो भूखा होगा और मर जाएगा, वैसे भी वो बहुत बूढ़ा है। Before the appointed day, appointed मतलब जो नियत किया गया है दिन कि इस दिन जो है मिसेस पैकलटाइड वो टाइगर को शूट करेंगे, तो ऐसा ना हो कि भूख के कारण वो जो टाइगर है वो नेचुरल डेथ मर जाए। Of its shooting down by Mrs Packletide, कि मिसेस पैकलटाइड के शिकार करने से पहले ही वो मर जाए। तो ये उन्होंने सुनिश्चित किया, इसलिए उन्होंने कुछ बकरियाँ यहाँ वहाँ गाँव में छोड़ दी। द ग्रेट नाइट अराइव्ड, अब वो बहुत बड़ी रात आई।
कौन सी रात है ये जिस दिन मिसेस पैकलटाइड आज शिकार करने वाली है टाइगर का। A platform was erected for the hunters. Platform means मंच, इरेक्टेड मीन्स बनाया गया, फॉर द हंटर्स। अब जो हंटर्स लिखा हुआ है यहाँ पे, तो अभी पता लगेगा आपको कि क्यों लिखा गया है हंटर्स। दो लोग हैं क्योंकि इसमें हंटिंग में आए हुए हैं, तो उनके लिए एक अलग से मंच बनाया गया, एक टाइप की मचान बनाई गई पेड़ के ऊपर। Mrs Packletide along with her paid companion Miss Mebbin. तो मिसेस पैकलटाइड किसको लेकर आई थी अपने साथ? मिस मेबिन को। और ये कौन है? उसकी कंपेनियन, उसकी साथी है जिसको कि वो पे करती है, पैसे देती हैं। तो ये उनसे मिस मेबिन जो है वो पे लेती है मिसेस पैकलटाइड से साथ रहने के लिए, उनकी साथी है। तो यहाँ पे क्या हुआ? A platform was erected for the hunters. Mrs Packletide along with her paid companion Miss Mebbin sat comfortably on it. तो अपनी कंपेनियन के साथ, साथी के साथ, जो कि मिस मेबिन है जिनका नाम, सैट बैठी, कंफर्टेबली आराम से, ऑन it इस मचान के ऊपर वो दोनों के दोनों बैठ गए। A persistently, persistently bleating goat was tied there. Persistently means लगातार, और ब्लीट जो साउंड होता है वो गोट का होता है, मिमियाने का साउंड। तो लगातार मिमियाती हुई जो बकरी थी वॉज टाइड, उसको बांधा गया था। टाई का पास्ट टेंस हो गया वॉज टाइड, बांधा गया था। देयर वहाँ, to tempt the tiger, tempt मतलब लालच देना, तो उस टाइगर को लालच देने के लिए एक मिमियाती हुई बकरी को वहाँ पे बांधा गया था जो लगातार मिमिया रही थी। व्हेन द टाइगर अराइव्ड, जब वो बूढ़ा टाइगर जो था वो आया, it rested for a while before attacking, तो उसने थोड़ा आराम किया क्योंकि वो बूढ़ा है। फॉर अ वाइल थोड़ी देर के लिए, बिफोर अटैकिंग हमला करने से पहले, बिफोर पहले, अटैकिंग हमला करना, द गोट उस गोट के ऊपर, बकरी के ऊपर थोड़ी देर उसने रेस्ट किया है। Miss Mebbin suggested that the tiger was very old. इस पर जब ये देखा मिस मेबिन ने तो उसने सजेस्ट सुझाव दिया दैट कि टाइगर वॉज वेरी ओल्ड, कि ये जो टाइगर था वो तो बहुत ही बूढ़ा था, and the amount of one thousand rupees was too large for it. और जो ये राशि रखी गई थी एक हजार रुपये इनाम देने की, जो हेल्प करेगा टाइगर को का शिकार करवाने के लिए, वो कहती है मिस मेबिन कहती है कि जो एक हजार रुपये का इनाम है was too large for it, तो वो तो बहुत ज्यादा था इस बूढ़े टाइगर के हिसाब से।
इससे आपको पता लगता है जो मिस मेबिन है बहुत ही कैलकुलेटिव टाइप की है, बहुत ही ध्यान से और पैसों के प्रति उसका बहुत खास लगाव भी है, पैसों के प्रति क्या है, बहुत ही सावधान रहती है। Meanwhile Mrs Packletide fired the shot. Meanwhile means इसी दौरान मिसेस पैकलटाइड जो थी उसने फायर फायर कर दिया शॉट, उसने अपना निशाना साध दिया। द टाइगर ले डेड, जो टाइगर था वो मर गया, मर के पड़ गया नीचे जमीन पर। ले मीन्स पड़ा था, डेड मृत। क्लस्टरिंग अराउंड, क्लस्टर मतलब भीड़ भाड़, जमावड़ा, अराउंड आसपास, द डेड एनिमल। अब मरे हुए पशु के चारों ओर भीड़ जमा हो गई। The excited villagers gave shouts of victory. Excited means उत्साहित जो गाँव वाले थे, गेव उन्होंने शाउट करना शुरू कर दिया। ऑफ विक्ट्री मीन्स जीत के नारे लगाने शुरू कर दिए, क्योंकि अब उनको तो अपने हजार रुपए से मतलब है। Mrs Packletide was overwhelmed with joy. अब मिसेस पैकलटाइड जो थी वो बहुत ही खुश हो गई, जॉय खुशी से अभिभूत हो गई। ओवरवेल्म मीन्स जब कोई इमोशन हमारे ऊपर हावी हो जाए, तो वो इतनी खुश हुई अपनी सफलता पर कि मैंने टाइगर मार दिया, खुशी से वो अभिभूत हो गई और सब लोग उसका सेलिब्रेशन भी कर रहे हैं, गाँव वाले उसमें शामिल हैं। But Miss Mebbin observed that the bullet had hit the goat. लेकिन मिस मेबिन ने ऑब्जर्व किया, निरीक्षण किया कि जो वो बुलेट थी, गोली थी, हैड हिट द गोट, उसने तो गोट को हिट कर दिया था। यहाँ पे भी हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है, पास्ट परफेक्ट में है कि उसने तो गोट को, बकरी को मार डाला था। जो लगी थी वो सीधे किसको लगी थी? बुलेट गोट को, बकरी को, एंड नॉट द टाइगर, और ना कि टाइगर को। There was no wound, wound on the body of the tiger, कोई भी घाव नहीं था, वुंड मीन्स घाव नहीं था टाइगर के शरीर के ऊपर। It had only died of heart failure. Heart failure दिल का दौरा, तो जो टाइगर था वो तो केवल मरा था दिल का दौरा पड़ने से। तो असली में उसको गोली नहीं लगी, गोली तो किसको लग गई है? गोट को, बकरी को। और जो टाइगर है वो मरा है किसकी वजह से? दिल का दौरा पड़ने से। गोली की आवाज इतनी जोर से हुई कि टाइगर को हार्ट अटैक आ गया। This discovery annoyed Mrs Packletide. Discovery means रहस्य खुलना, तो ये जो रहस्य खुला, अनॉयड मीन्स गुस्सा दिलाना, मिसेस पैकलटाइड, मिसेस पैकलटाइड को गुस्सा दिलाया जब ये रहस्य खुला। But in any case she was the proud owner of the tiger skin. लेकिन जो भी केस हो, वो अब तो प्राउड ओनर मीन्स गर्व के साथ ओनर वो मालिक हो चुकी थी उस टाइगर स्किन की। टाइगर को जब मार दिया तो टाइगर स्किन तो उनकी हो गई, ये गर्व की बात है उनके लिए। The villagers wanted one thousand rupees, तो जो गाँव वाले थे उनको तो चाहिए थे अपने एक हजार रुपए। So they too spread the story that Mrs Packletide had shot the tiger. So they too, इसलिए वो लोग भी, स्प्रेड मीन्स फैलाना, स्टोरी कहानी कि Mrs Packletide had shot, had के साथ फिर से वर्ब थर्ड फॉर्म लगी है, पास्ट परफेक्ट में है ये वाला सेंटेंस कि उन्होंने टाइगर को मार दिया था या शिकार कर लिया था उसका। तो गाँव वालों को तभी पैसे मिलेंगे जब मिसेस पैकलटाइड ने टाइगर को किल किया होगा, तो इसलिए वो तो हल्ला मचाने लग गए कि मिसेस पैकलटाइड ने टाइगर को मार दिया है। असल में सबको पता लग चुका है कि गोली किसको लगी है, बकरी को लगी है। Her photographs appeared in the press. Her कौन है यहाँ पे, मिसेस पैकलटाइड, उसकी जो फोटो है वो छपी प्रेस में, समाचार पत्रों में। Loona Bimberton burned with jealousy, jealousy जलन, बर्न मीन्स वो जली। तो लूना बिम्बर्टन जब उसने ये वाली समाचार पत्रों में न्यूज सुनी तो वो जलन से जल भून गई। अब ये वही लूना बिम्बर्टन है जिनको कि अल्जीरियन पायलट ने ग्यारह मील एरोप्लेन में उड़ाया था, तो वो जल भुन गई। मिस लुइसा मेबिन, अब मिस मेबिन का पूरा नाम क्या है, लुइसा मेबिन। तो ये जो है, ये जो साथी है मिसेस पैकलटाइड की, Louisa Mebbin was a cunning woman. वो तो अभी तक आपको पता भी लग गया होगा कि बहुत ही चालाक औरत थी वो। वॉज है तो थी चालाक औरत। She waited for Mrs Packletide to get a lot of publicity. She waited, उसने इंतजार किया for Mrs Packletide, Mrs Packletide का to get a lot of publicity. Publicity मतलब प्रचार, फेमस होने का, काफी उनको काफी प्रचार मिल जाए तो इसका उसने वेट किया। Then she began to blackmail her. उसके बाद she began, begin का पास्ट टेंस हो गया, बिगैन शुरू किया, ब्लैकमेल, ब्लैकमेल का मतलब होता है कोई सच छुपाने के लिए या कोई भी भेद छुपाने के लिए जो घूस देते हैं हम, तो ब्लैकमेलिंग करनी शुरू कर दी उसने मिसेस पैकलटाइड की कि मैं सबको बता दूँगी कि तुमने तो असली में मारा नहीं है, शिकार नहीं किया टाइगर का, असली में तो तुमने एक बकरी को मारा था। तो उसने क्या किया, then she began to blackmail her, तब उसने मिसेस पैकलटाइड को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। She threatened, threatened to give out the secret of the tiger hunting to the world. Threaten means डराया, धमकी दी, गिव आउट भेद खोलना, सीक्रेट रहस्य, तो वो उसने, शी यहाँ पे मेबिन के लिए यूज है कि मेबिन ने डराया मिसेस पैकलटाइड को, धमकी दी कि मैं सारा भेद खोल दूँगी और जो भी सीक्रेट है, रहस्य है, भेद है टाइगर हंटिंग का, वो पूरी दुनिया को मैं बता दूँगी। She assured her that if not others at least Loona Bimberton would believe. उसने एश्योर किया, आश्वासन दिया मिसेस पैकलटाइड को कि इफ नॉट अदर्स, अगर और लोग विश्वास नहीं करेंगे, एटलीस्ट फिर भी एटलीस्ट लूना बिम्बर्टन तो जरूर बिलीव करेगी, विश्वास करेगी that the bullet had hit the goat, कि जो बुलेट थी, गोली थी, वो गोट को, गोट के ऊपर पड़ी थी, मतलब गोट को हिट किया था उसने, एंड नॉट द टाइगर, और ना कि टाइगर को, and that the tiger died only of the heart failure, और जो टाइगर था वो मरा था सिर्फ हार्ट अटैक के कारण, दिल का दौरा पड़ने के कारण, by the loud sound of the gun. Loud sound, बहुत जोरों की जो आवाज हुई थी वो गन के शॉट से। She then indirectly demanded a price for guarding Mrs Packletide's secret. उसके बाद उसने क्या किया, मिस मेबिन ने क्या किया, इनडायरेक्टली डिमांडेड, मतलब सीधे तरीके से नहीं, डिमांड मांग करी, वो भी परोक्ष तरीके से, डायरेक्ट तरीके से नहीं, इनडायरेक्ट तरीके से, परोक्ष तरीके से, सीधे सीधे नहीं बोला जो भी अब डिमांड करने वाली है, थोड़ा इनडायरेक्ट तरीके से बोला। अ प्राइस, एक पैसे की मांग करी, फॉर गार्डिंग, रक्षा करने की, मिसेस पैकलटाइड सीक्रेट, जो मिसेस पैकलटाइड का रहस्य है, सीक्रेट है, उसकी रक्षा करने की उसने क्या करी, एक प्राइस की डिमांड करी, पैसों की डिमांड करी। सेइंग, बताते हुए, that she wanted to buy a cottage, कि वो एक कॉटेज खरीदना चाहती है, but she had no money, लेकिन उसके पास बिल्कुल भी पैसे नहीं हैं। शी वांटेड, वो चाहती थी एक कॉटेज खरीदना, लेकिन उसके पास कुछ भी पैसे नहीं थे। तो ये इस तरीके से इनडायरेक्ट तरीके से उसने डिमांड कर ली है, मिसेस पैकलटाइड को बता दिया है कि क्या उसकी जरूरत है, क्या वो इनाम लेना चाहती है अपना मुँह बंद रखने के लिए। Thus Mrs Packletide was forced to give her 680 pounds to buy the cottage. इसलिए मिसेस पैकलटाइड जो थी वॉज फोर्स्ड, वो मजबूर हुई टू गिव हर, देने के लिए उसको 680 पाउंड्स, तो इतने पैसे देने के लिए मजबूर हुई टू बाय द कॉटेज, उस कॉटेज को खरीदने के लिए। So that Louisa might keep her mouth shut, ताकि, सो दैट ताकि लुइसा जो है अपना मुँह बंद रखे, शट बंद रखे, as she had no choice but to pay the hush money, क्योंकि अब उसके पास, मिसेस पैकलटाइड के पास कोई भी विकल्प नहीं था, नो चॉइस, कोई भी विकल्प नहीं था, लेकिन बस क्या था, उसको hush money, hush money means hush मतलब चुप, तो चुप रहने के लिए जो पैसे दिए जाते हैं वो देने के अलावा उसके पास कोई और विकल्प नहीं था, तो उसने भी उसको उतने पैसे जितने मेबिन ने डिमांड किए थे, मिस मेबिन ने, उतने मिसेस पैकलटाइट ने उसको पकड़ा दिए, दे दिए। टू सेव हर फेस, तो ये जो एक्सप्रेशन है इसका मतलब होता है लाज बचाने के लिए। To save her face, to save someone's face मतलब अपनी लाज बचाना, इज्जत बचाना। तो उसके लिए उसने मिस मेबिन को जितना उसने डिमांड किया उतने पैसे दे दिए। हाउएवर, हालांकि, she never ventured to shoot another tiger. However, हालांकि, she never ventured, venture का मतलब होता है जोखिम भरा कोई प्रोजेक्ट शुरू करना, वेंचर उसके लिए आगे बढ़ना, तो जोखिम भरा जिसमें कि कोई खतरा भी हो। To shoot another tiger, shoot करने के लिए, शिकार करने के लिए, मारने के लिए दूसरा tiger, as the exorbitant, exorbitant, तो एग्जॉर्बिटेंट का मतलब होता है बहुत महंगा, मतलब जितना होना चाहिए उससे भी ज्यादा महंगा। The exorbitant incidental expenses, expenses मतलब खर्चे, और इंसिडेंटल मीन्स जो अचानक सामने आते हैं, आकस्मिक, ठीक है, मतलब प्लान नहीं होते, अचानक से आ जाते हैं। तो क्या बोल रही है वो, to shoot another tiger as the exorbitant incidental expenses, जो बहुत महंगे आकस्मिक खर्चे होते हैं, of game shooting, game shooting means शिकार करना, डेटर्ड हर, डेटर मीन्स रोकना, और डेटर्ड उसका पास्ट टेंस हो गया, उसने रोका, हर उसको, फ्रॉम डूइंग सो, उसको ये करने से कि दूसरे एनिमल का शिकार करने से उसको रोका, इस वजह ने कि वैसे तो जोखिम भरा प्रोजेक्ट वो शुरू कर सकती है कि दूसरा टाइगर मारे, लेकिन वो क्यों नहीं शुरू कर रही है, जोखिम भरा प्रोजेक्ट क्यों नहीं शुरू कर रही है, क्योंकि जो इसके आकस्मिक खर्चे होते हैं शूटिंग के वो बहुत महंगे पड़ जाते हैं, इसलिए इसी चीज ने उसको रोका फ्रॉम डूइंग सो, ऐसा करने से। सो, ये जो स्टोरी है ये साकी ने लिखी है, साकी जिनका फुल नेम एच एच मुनरो है, और इस स्टोरी के द्वारा वो यही बताना चाहते हैं कि बड़ी-बड़ी सोसाइटीज में क्या होता है, हाई सोसाइटीज में जनरली एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए लोग कोशिश करते रहते हैं, कुछ ना कुछ नए तरीके सोचते रहते हैं। और कई बार ऐसा भी होता है कि हमने कोई प्लान बनाया हो तो वो सफल नहीं होता, हमारे ही ऊपर वो प्लान भारी पड़ जाता है। तो सोच समझ के कदम उठाना चाहिए। सो फ्रेंड्स, आई होप आज की स्टोरी आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। कमेंट्स देख के जरूर बताइए कैसी लगी story. Thank you for watching everyone. See you next time.